नमस्कार, मैं स्नेहा आपकी होस्ट एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Darr Ka Ghar में। आज जो मैं कहानी आपके लिए लेकर आई हूँ, ये कहानी है करण जी की। करण जो कि एक आर्मी के ऑफिसर थे। उन्होंने अपना काम और अपनी देशभक्ति सब कुछ साबित करने के बाद अब वो रिटायर हो चुके थे। उनको एक ऐसी जगह चाहिए थी जो कि शांति वाली जगह हो, जहां वो सुकून से अपनी बची हुई ज़िंदगी अपने परिवार के साथ बिता सकें, क्योंकि उनके आर्मी में होने के वजह से वो कभी भी अपने परिवार के साथ वैसा वक्त नहीं बिता पाए जो कि वो हमेशा से बिताना चाहते थे। अब वक्त था कि वो अपना सारा समय, सारा प्यार जो भी अपने परिवार को देना चाहते थे वो दे सकें। उन्होंने एक पहाड़ी इलाके में, जो कि आज की डेट में एक बहुत ही खूबसूरत हिल स्टेशन है, वहाँ पर एक ज़मीन ली जो कि लगभग पहाड़ पर ही थी और वहाँ पर पहले से एक बिल्डिंग थी जिसको उन्होंने तुड़वा कर, क्योंकि वो वैसे भी आधी से ज़्यादा टूटी फूटी और अस्त व्यस्त ही थी, तो उस जगह के मालिक ने वो ज़मीन काफ़ी कम कीमतों पर उनको दे दी थी। उन्होंने उस चीज़ को तुड़वा कर अपने मनपसंद का एक काफ़ी बड़ा और शानदार घर खड़ा किया। वो कुछ ही दिनों में अपने परिवार में, जो कि उनकी पत्नी और एक बेटा था, उनको लेकर वहाँ रहने के लिए आ गए। शुरू शुरू में सब कुछ बहुत अच्छा और बहुत खूबसूरत था, क्योंकि वो इतना खूबसूरत पहाड़ी इलाका था जिसको देखकर किसी का भी मन वहीं पर रुकने को करे। ऐसा ही उनके और उनके परिवार के साथ भी हो रहा था। उन्होंने घर पर आने से पहले गृह प्रवेश की पूजा नहीं करवाई थी, क्योंकि इन सारी चीज़ों में उनके परिवार में कोई भी ज़्यादा मानता नहीं था। उन्होंने अपने हिसाब से उन्हें जैसे घर पर आना था वो आ चुके थे, रह रहे थे, सब कुछ अच्छा चल रहा था।
एक हफ्ते तक सब कुछ वैसा ही चलता रहा, लेकिन एक हफ्ते के बाद अचानक उनके बेटे को घर में किसी के होने का एहसास होने लगा। उसको बार-बार ये महसूस होता कि कोई उसके साथ उसके उस घर में रह रहा है। उसने कई बार सोचा कि वो इस बारे में अपने माता-पिता को बताए, लेकिन वो ये बात बहुत अच्छे से जानता था कि उसके पिता किस मिजाज के इंसान हैं। वो इन सारी बातों को कभी नहीं मानते। तो उसे ये डर था कि अगर वो ये बात अपने माता-पिता को बताएगा तो शायद वो उस पर हंसेंगे या उसका मजाक उड़ाएंगे। इस वजह से बेटे ने ये बात खुद तक ही रखने का तय किया। लेकिन एक हफ्ता बीत जाने के बाद यही एहसास उनकी पत्नी को भी होने लगा। अक्सर वो घर पर अकेले ही रहा करती थी और घर पर अकेले रहते हुए भी उन्हें हर वक्त ऐसा महसूस होता जैसे कोई बार-बार उनके अगल-बगल से तेजी से गुजर रहा हो और उसके गुजरते ही वहाँ मौसम में ठंडक बढ़ जाया करती थी। उन्हें कई बार किसी के उनके ठीक पीछे खड़े होने का भी एहसास होता था, क्योंकि उन्हें उस इंसान की या वो जो भी चीज़ थी उसकी सांसों को वो अपने गले पर कई बार महसूस कर चुकी थी। लेकिन वो भी कुछ सोचकर किसी को ये बात नहीं बताना चाहती थी और यही सारा एहसास बेटे के साथ भी लगातार हो रहा था, बार-बार बढ़ता जा रहा था। बेटे को अक्सर रात में देर तक जगने की आदत थी। बेटा जब रात में देर तक जगकर अपनी किताबें पढ़ता या फिर हेडफोन्स पे गाने सुना करता, उसे कई बार हेडफोन्स के अंदर से उसका नाम पुकारने की आवाज़ सुनाई देती। वो बार-बार अपना फ़ोन, हेडफोन्स सब कुछ चेक करता, लेकिन कहीं भी कुछ भी गड़बड़ उसे समझ में नहीं आती थी। ऐसे ही एक रात वो जग कर किताबें पढ़ रहा था और अचानक उसे ऐसा दिखाई दिया जैसे उसके दरवाजे का लैच किसी ने घुमा कर खोला हो और वो एक टक से दरवाजे की तरफ देखने लगा। दरवाजे की तरफ देखते हुए उसे ये साफ-साफ नजर आ रहा था कि कोई उसे घुमा कर खोल रहा है। थोड़ी देर में दरवाज़ा तुरंत एक झटके के साथ खुला और थोड़ी दूर पर आकर रुक गया, मतलब थोड़ा खुल के वहीं पर रुक गया, जैसे अटक सा गया हो। ऐसा कैसे हो सकता था?
अगर वो किसी हवा या किसी चीज़ के वजह से खुला तो वहाँ उतना सा खुलने के बाद रुकने का तो कोई सवाल ही नहीं था। ये देखकर वो बहुत ज़्यादा घबरा गया। थोड़ी देर तक उसने इंतज़ार किया कोई तो दरवाजे के पीछे से बाहर आए, लेकिन काफ़ी देर तक देखने के बाद भी जब कोई दरवाजे के उस तरफ से इस तरफ नहीं आया, तब उसने अपनी हिम्मत जुटाते हुए उठकर दरवाजे के उस तरफ चेक करने का तय किया। वो उठ गया। उसने दरवाज़ा एक झटके से खोला, लेकिन वहाँ पर कोई भी नहीं था। अब हिम्मत करके वो अपने माता-पिता के कमरे तक पहुँचा। वहाँ भी पहुँचने के बाद उसे अब किसी के भी वहाँ पर होने का एहसास नहीं हो रहा था सिवाय उसके माता-पिता के। वो इन चीज़ों से काफ़ी घबरा रहा था। अचानक उसे भी वही एहसास हुआ जैसे कोई तेज़ी से उसके पीछे से गुजर कर चला गया हो। वो ये बात बिल्कुल नहीं समझ पा रहा था कि ये क्या हो रहा है। अब उसने ये तय कर लिया था कि वो अपने पिता से तो नहीं, लेकिन माँ से ये बात ज़रूर कहेगा। अगले दिन उसने अपनी माँ से ये सारी बातें कही। जैसे ही माँ ने अपने बेटे के मुंह से भी वही बातें सुनी जो वो अभी तक खुद में महसूस कर रही थी, उनके आश्चर्य की सीमा ना रही। इन चीज़ों से उन्हें भी ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई कि वहाँ उस घर में उन तीनों के अलावा कोई ना कोई और तो ज़रूर है। लेकिन उन दोनों को ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि वो अपने पति को ये बात कैसे समझाएंगी, क्योंकि अभी तक कुछ भी उनके पति के साथ ना तो हुआ था और ना ही उन्होंने देखा था। फिर भी उन्होंने आज शाम खाने पर ये बातें करने का तय कर लिया था और उन्होंने वैसा ही किया। उन्होंने जब अपने पति को सारी बातें बताईं तो थोड़ी देर तक शांति से पूरी बातें सुनने के बाद वो ज़ोर-ज़ोर से ठहाके मारकर हंसने लगे और कहने लगे, अरे तुम दोनों लगता है इतनी भीड़ से रहने के लिए यहाँ पर आए हो तो शांति अब तुम लोगों से बर्दाश्त नहीं हो रही, इसलिए मन में जो मर्जी वो वो खिचड़ी पका रहे हो दोनों माँ बेटे मिलकर। ऐसा कुछ भी नहीं है, और अगर ऐसा कुछ होता तो क्या मुझे नज़र नहीं आता?
ये बात अभी उन्हें ख़त्म की ही थी कि अचानक से उन्हें भी वही एहसास होने लगा। उन्हें भी यही महसूस हुआ जो कोई अचानक उनके चेयर के ठीक पीछे उनके गर्दन के पास आकर धीरे से अपने मुंह से हवा छोड़ रहा है। ये एहसास होते ही उन्होंने अचानक से उसी चेयर से पलटकर पीछे देखने की कोशिश की, लेकिन उस कोशिश में वो उस चेयर को संभाल नहीं पाए और गिर गए। लेकिन उनकी चेयर पूरी तरह से ज़मीन पर गिरी भी नहीं, वो आधे हवा में लटक रहे थे। अब इतना सबूत तो काफ़ी था ये मानने के लिए, क्योंकि उनका बेटा और उनकी पत्नी दोनों अभी भी उनकी आंखों के सामने टेबल पर ही बैठे हुए थे। तो ऐसे उनकी चेयर को किसने थाम रखा है? और थोड़ी देर में जब उन्होंने आवाज़ लगाकर पूछना शुरू किया, कौन है, कौन है, किसने चेयर को ऐसे पकड़ा है? अचानक से चेयर को उन्होंने ऐसा महसूस किया जैसे बड़े आराम से ज़मीन पर रख दिया गया और वो अब ये सारी चीज़ें महसूस करके देखकर काफ़ी घबरा चुके थे। अब उन्हें भी थोड़ा डर तो लग रहा था, लेकिन वो पत्नी और बेटे के सामने इन चीज़ों को दिखाना नहीं चाहते थे, क्योंकि वो ये बात अच्छे से जानते थे कि वो दोनों पहले से ही काफ़ी डरे हुए हैं। अगर ऐसे में वो अपने डर का एहसास उनको भी करा देंगे तो सबकी हालत पता नहीं कैसी हो जाएगी। अब उन्होंने भी ये बात कही, ठीक है, हम एक काम करते हैं, इसके लिए हम किसी पंडित जी से जाकर मिलते हैं और उनसे एक बार घर पर पूजा या शुद्धिकरण किसी चीज़ के लिए कहकर देखते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। इन सारी बातों से अब कहीं ना कहीं पत्नी और बेटे को तसल्ली तो हो गई थी, लेकिन रात कैसे बीतती, क्योंकि ये नज़ारा देखकर उनसे ज़्यादा उनकी पत्नी और बेटे डर चुके थे। फिर भी जैसे तैसे रात में बेटे की आंख आज जल्दी लग गई और अचानक उसे ऐसा एहसास हुआ जैसे उसके साथ उसकी रज़ाई में कोई और भी ठीक उसके सामने सोया हुआ है और उसके चेहरे पर अपने मुंह से गर्म हवाएं छोड़ रहा हो। ये एहसास होते ही उसने जैसे ही आंखें खोली, सामने एक जवान लड़का लेटा हुआ था जिसका चेहरा काफ़ी अजीब और डरावना दिख रहा था।
क्योंकि वो देखने से ही जिंदा इंसान तो नहीं लग रहा था। उसको देखते ही वो डर से तुरंत उठकर अपनी रज़ाई से बाहर आ गया। उसके उस रज़ाई से बाहर आने के बाद भी दूर से ही देखकर साफ पता चल रहा था कि उस रज़ाई के अंदर कोई और भी है जो लेटा हुआ है। ये देखकर वो तुरंत उसी वक्त अपने माता-पिता के कमरे को जाकर ज़ोर-ज़ोर से दरवाज़ा बजाने लगा और ये करते ही तुरंत माता-पिता दोनों कमरे से एक साथ बाहर आए और उन्होंने पूछा, क्या हुआ, क्या बात है? बेटे ने सब कुछ माता-पिता को बता दिया। पिता तुरंत भागकर बेटे के कमरे में देखने के लिए आए कि कौन है और कौन उनके बेटे के कमरे में इस वक्त घुस गया है। उनके दिमाग में अब वैसी कोई चीज़ नहीं थी। उनको ये डर था कि कहीं कोई चोर या कोई और तो नहीं। लेकिन जब वो आए, वो रज़ाई वैसे ही थी जैसे उसके अंदर कोई अभी भी लेटा हुआ है। उन्होंने एक झटके से वो रज़ाई जैसे ही खींची, उनको भी उस लड़के की झलक दिखी, लेकिन तुरंत उन सबके आंखों के सामने से देखते ही देखते वो वहाँ से गायब हो चुका था और बिस्तर पर पूरा खून लगा हुआ था। ये देखकर अब वो सब बहुत ज़्यादा डर चुके थे। उन्होंने अभी ही उस घर से निकल जाने का तय किया, लेकिन दरवाज़ा पूरी तरह से बंद था। वो चाह कर भी उस दरवाज़े को खोल नहीं पा रहे थे। और अब जब वापस बेटे के कमरे में वो आए तो बिस्तर पर किसी तरह का कोई खून, कोई निशान, कुछ भी नहीं था। सब कुछ पूरी तरह से अचानक सामान्य हो चुका था। ये सारी चीज़ें उन सब के समझ से परे थीं, लेकिन अब वो कर भी क्या सकते थे। सबने एक साथ एक ही कमरे में रहकर रात बिताने का तय किया और सुबह होते ही दरवाज़ा अपने आप खुल गया। कोई भी एक दूसरे को छोड़कर कहीं बाहर जाना नहीं चाहता था, इसलिए तीनों ने एक साथ वहीं के मंदिर में जाने का तय किया और तीनों एक साथ मंदिर में पहुंच गए। मंदिर में पहुंचकर पंडित जी को सारी बातें बता दी गईं। वहाँ पर माता रानी का एक बहुत ही प्राचीन मंदिर था, जहाँ के वो पुजारी जी थे। उनको सारी बातें बताने के बाद उन्होंने कहा, बेटा तुमने उस जगह पे वो ज़मीन ली क्यों? वो तो सालों से कोई लेने को तैयार ही नहीं था। तुम यहाँ के नहीं हो ना? इस पर उन्होंने कहा, हाँ, हम यहाँ के नहीं हैं, हम बाहर से आए हैं, लेकिन हमें शांति वाली जगह चाहिए थी, इसलिए हमने वो ज़मीन ली।
फिर पंडित जी ने आगे की बात बताई। वहाँ सालों पहले दो भाई रहा करते थे, जिसमें से एक भाई ने आत्महत्या कर ली थी, ऐसा पुलिस को लगा था। लेकिन बाद में उसी भाई की आत्मा उस घर में हर किसी को नजर आती थी, जिसके वजह से दूसरे भाई को वो घर छोड़कर जाना पड़ा और तब से वो घर खंडहर बन चुका था। फिर भी किसी की हिम्मत नहीं होती थी ना तो उस जगह पर जाने की, और तो और तुमने तो वो जगह ही ले ली है, अब तुम्हें तो उन चीज़ों का सामना करना ही पड़ेगा। इस पर ऑफिसर ने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है, मैंने मेरी पूरी पूंजी इस घर में लगा दी है, तो मैं इस घर को छोड़कर जाने का सोच भी नहीं सकता। आपके पास कोई ना कोई उपाय तो होगा इस समस्या का, कृपया करके हमारी मदद करें और इस समस्या से हमें मुक्ति दिलाएं। पंडित जी ने भी अपनी कोशिश करने की सोची और सब साथ में उस घर पर पहुंच गए। उस घर पर थोड़ी ही देर में क्रियाविधि करने के बाद पंडित जी को साफ साफ समझ में आ गया कि वहां पर उसी इंसान की आत्मा आज भी भटक रही है जिसने कि वहां पर आत्महत्या की थी। अब पंडित जी को ये जानना था कि उसकी आत्मा वहां पर भटक क्यों रही है, उसकी ऐसी कौन सी इच्छा है जो कि बाकी रह गई है। फिर पंडित जी ने उस आत्मा का आवाहन किया। उस आत्मा का आवाहन करते ही तुरंत वो आत्मा सामने आ चुकी थी। वो वही लड़का था जिसे कि बेटे ने अपनी बिस्तर में देखा था। अब पंडित जी ने उससे सवाल करना शुरू किया। उसने भी सारी बातें पंडित जी के सामने रख दी। उसने कहा, मैं मरा नहीं था, ना ही मैंने आत्महत्या की थी। मेरे भाई ने मुझे मार डाला सिर्फ और सिर्फ इस प्रॉपर्टी के लिए, इसलिए मैं मरने के बाद भी मुक्ति नहीं पा सका। मेरी आत्मा इस जगह से और इस प्रॉपर्टी से जुड़ी रह गई, क्योंकि जिसके लालच में मेरे भाई ने मेरी जान ले ली, मैं वो चीज़ उसे ऐसे कैसे पाने देता। हाँ, अगर वो प्यार से मुझसे ये प्रॉपर्टी मांग लेता तो मैं खुद उसे दे देता, क्योंकि उसे ये बात नहीं पता थी पापा ने मेरे नाम पर और भी एक बहुत महंगी और बड़ी प्रॉपर्टी पहले से कर रखी थी। मैं तो पहले से ही मन बना चुका था वहाँ जाने का, लेकिन पापा ने अपने गुजरते वक्त में मुझसे ये वादा ले लिया था कि मैं अपने छोटे भाई की हमेशा साथ रहकर देखभाल करूंगा, जिससे मैं बंधा हुआ था। मैं सिर्फ उसके पढ़ाई पूरे करके शादी करने का इंतज़ार कर रहा था। वो जैसे ही शादी करके यहाँ अपना परिवार बसा लेता, मैं उसे हमेशा हमेशा के लिए यहाँ से छोड़कर चला जाता। मैं चाहता हूँ आप ये सारी बातें उसे बताएं, उसे उसकी गलती का एहसास दिलाएं, जिससे कि वो मेरी अंतिम क्रिया विधि अच्छे से करे, फिर मेरी आत्मा को मुक्ति मिल जाएगी। मैं यहाँ पर इन लोगों को परेशान करने के लिए बिल्कुल नहीं आया था। मैं चाहता था मुझे कोई मदद मिले, जो मुझे इन लोगों के माध्यम से मिल गया है। आप ये कार्य मेरे लिए करवा दीजिए। पंडित जी ने बिल्कुल वैसा ही किया और ये सारी बातें सुनकर छोटे भाई को सच में अपनी गलती पर बहुत ज़्यादा पछतावा हुआ। लेकिन तब तक वो दो बच्चों का बाप बन चुका था। वो चाह कर भी खुद को पुलिस के हवाले नहीं करना चाहता था, इसलिए उसने अपने बड़े भैया के जो भी अंतिम क्रियाकर्म की विधि थी वो संपूर्ण कराई और आखिरकार उनकी आत्मा को मुक्ति मिल गई। और उस दिन के बाद से उस घर में उस परिवार को कभी किसी समस्या का सामना नहीं करना पड़ा। तो आज की ये कहानी यहीं पर ख़त्म होती है। आपको हमारी आज की ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको हमारी ये कहानियाँ पसंद आती हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी इन कहानियों को शेयर करें। अगर आप हमारे इस चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, संडे को रात आठ बजे मेरा लाइव सेशन ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं स्नेहा आपकी होस्ट आज के लिए लेती हूँ अलविदा। वापस से आपसे मिलने आऊँगी और आप सबको लेकर जाऊँगी कुछ जाने अनजाने किस्से कहानियों के सफ़र पर आपका अपना डर का घर में। तो तब तक के लिए नमस्कार।